Hi friends welcome to my Dvija क्या bottle feeding Karne से कोई नुकसान होता है? क्यों हमें काफ़ी ज़्यादा समय तक bottle feeding नहीं करना चाहिए? Bottle feeding कैसे बंद करना चाहिए? हम लोग उसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो कर चुके हैं, जो मैं वीडियो यहाँ पे लिंक कर रही हूँ। बट आज हम लोग जानेंगे bottle feeding टाइम से बंद क्यों करना चाहिए। First of all all of you क्या बच्चे को बॉटल देना कंपलसरी है? ये बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट बॉटल जितना कम दोगे उतना आपके लिए और आपके बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। स्पेशली जो ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे हैं उनको तो आपको बॉटल नहीं ही देना है। अगर आप वर्किंग मदर हो, दिन में एक या दो बार, या से आपको ट्विंस है, आपको दिन में दो बार बॉटल देना पड़ता है तो वो दूसरा स्टोरी है। बट किसी वजह से अगर ब्रेस्ट मिल्क नहीं है या माँ ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवा पाती है या बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कर पाता है, तो अपने पास जो ऑप्शन बचता है वो लैक्टोजन या पाउडर्ड मिल्क का ऑप्शन बचता है और फिर वो बॉटल से देना काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है अगर आपको बार बार वैसे ही देना है तो। तो अगर आप लोग bottle feeding कर रहे हो तो आपको बॉटल कंपलसरी बंद करवाना है छः महीने से लेके नौ महीने से बीच में। आइडियली हम लोग बोलते हैं बहुत तो बहुत तुम लोगों ने खींच लिया तो बच्चे के फर्स्ट बर्थडे तक, उसके बाद बच्चे को बॉटल देना is strict no no. आज के वीडियो में जानेंगे वो पांच चीजें जो बहुत ज्यादा नुकसान करती है अगर आप लोग बच्चे को बहुत प्रोलॉन्ग bottle feeding करोगे तो। शायद आसान है क्या बच्चे को बॉटल देना? हाँ जी, अगर आप छह सात महीने तक ऑलरेडी बॉटल दे रहे हो तो ये बहुत आसान हो जाता है कि बच्चा एक तो खुद हो के अभी बॉटल पकड़ना सीख लेता है, बस भर के दे दो फटाफट फटाफट पाँच सात मिनट में बच्चा बॉटल खत्म कर देता है। बच्चे का पेट भरना बहुत आसान हो जाता है, बच्चे को सुलाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो बहुत सारे पेरेंट्स को एक गो टू ऑप्शन लगता है कि चल ठीक है ना यार, बच्चा किरकिर कर रहा है, खाना नहीं खा रहा है, ठीक से खाना नहीं खा रहा है तो भी चलो ठीक है बॉटल भर के दे दो यार, काम तो हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, ये सबसे गलत बात है अगर हम लोग बच्चों के साथ ये चीज़ करते हैं तो। तो सबसे पहला चीज़, जो बच्चे bottle feeding करते हैं उनका टूथ डीकेइंग का इशू बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, बिकॉज आप लोग दिन में जितनी भी बार बॉटल दे रहे हो उतनी बार कोई बॉटल के बाद हम लोग ब्रश नहीं कर रहे। अगर आप रात में बॉटल दे रहे हो तो, तो और भी बुरा, bottle feeding के बाद हम लोग कोई ब्रश नहीं करवा रहे बच्चे को, तो उसकी वजह से काफ़ी सारा दूध जाके जमा हो जाता है, दांतों के ऊपर अपना एक कोट बना लेता है, जिसकी वजह से ऑटोमेटिकली बच्चे के दांतों को सड़न लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मिल्क टूथ कैविटी मतलब दूध के दांतों में लगी हुई कैविटी, बहुत सारे लोगों को लगता है क्या फर्क पड़ता है, वैसे भी वो दांत गिरने ही वाला है। ये बात सही नहीं है। दूध के दांतों में लगी हुई कैविटी काफ़ी ज़्यादा नुकसान करती है, इसीलिए आप लोग को हंड्रेड परसेंट अवॉइड करना है कि बच्चे को अगर आप लोग बॉटल दे ही रहे हो तो दिन में एक या दो बार, उसके बाद प्रेफरेबली वेट कपड़े से मुंह अच्छे से क्लीन कर दो। छः से नौ महीने के बाद बॉटल बंद कर दो। रात में तो बॉटल आपको कंपलसरी नहीं देना है बिकॉज वो रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा।
दूसरा चीज़, अगर बॉटल मुँह में रख के बच्चा सो रहा है या रात में बच्चा काफ़ी देर के लिए बॉटल मुँह में रख रहा है, ये बच्चे के स्माइल को कॉम्प्रोमाइज़ करता है। तो यूजुअली जो बच्चे बॉटल ज़्यादा लेते हैं उन लोगों के फेशियल मसल्स और ये जो पैलेट के मसल्स हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाते हैं। जो प्रॉपर च्यूइंग, मंचिंग, बाकी के बच्चे जो भी फंक्शंस करते हैं उसमें डेवलप होता है। तो अगर बच्चा प्रोलॉन्ग bottle feeding कर रहा है तो उनका जो स्माइल है वो कहीं ना कहीं अफेक्ट भी होता है और कॉम्प्रोमाइज भी होता है। तीसरा वजह, this kids become a picky eater. Picky eater मतलब क्या, मुझे ये नहीं खाना है, मुझे वो नहीं खाना है, मुझे खाना ही नहीं खाना है, और बच्चा बहुत जोर जोर से रोएगा और बॉटल के लिए जिद करेगा। तो ये बात आप लोग को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके बच्चे को आप बॉटल उतना मत दो कि बॉटल उसका खाना बन जाए। सी बॉटल में जो है वो दूध दे रहे हो आप लोग जो न्यूट्रिशियस है क्या श्रेया? पहले छः महीने के लिए यस, वो बच्चे का प्रिलिमिनरी सोर्स होता है, जो भी आप पाउडर्ड मिल्क या ब्रेस्ट फीडिंग दे रहे हो। उसके बाद वो बच्चे को खाने के साथ फिर भी न्यूट्रिशन देता है। करीब एक साल के बाद तो वो बच्चे का सेकेंडरी सोर्स है, बच्चे ने प्रॉपर खाना खाना ही चाहिए। तो आप लोग अगर छह महीने से लेके बारह महीने के बीच में बच्चे को खाने की जगह पे बॉटल दे दोगे तो ऑब्वियसली बच्चा बॉटल को खुद का खाना बना देगा, जो हम लोग को हंड्रेड परसेंट नहीं चाहिए। तो आप लोग को ये चीज़ ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चे को खाने के समय अगर आप लोग बॉटल दोगे तो बच्चे का न्यूट्रिशियस जो खाना उसने एक्चुअली खाना चाहिए उसके लिए बच्चा बहुत ज़्यादा तकलीफ देता है और कई बार खाने को स्किप करके बच्चा बॉटल प्रेफर करता है। सो ये आप लोग को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फोर्थ रीज़न, आयरन डेफिशिएंसी। याद रखो ऑल ऑफ यू, बच्चों में आयरन का डेफिशिएंसी धीरे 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 बिल्ट होने लग जाता है अगर बच्चा प्रॉपर आयरन रिच फूड नहीं खा रहा है। अगर बच्चा एक्सेस अमाउंट ऑफ मिल्क ले रहा है तो प्रॉपर न्यूट्रिशन वाला खाना नहीं खा पा रहा है और वो प्रॉपरली बॉडी में अब्जॉर्ब भी नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से बच्चे के बॉडी में आयरन डेफिशिएंसी डेवलप होना इज़ कॉमन, जो इन अ वे प्रॉब्लमेटिक है अपने लिए। And fifth and a very important reason, it can be a reason for obesity. Childhood obesity एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है जो देखा जाता है अपने आसपास। बट जो बच्चे प्रोलॉन्ग bottle feeding करते हैं, मतलब नौ महीने के ऊपर भी उनका इलोंगेटेड bottle feeding चालू है, उन बच्चों के केस में पाया गया है जैसे वो बच्चे छः साल तक हो जाते हैं, दे विल ऑब्जर्व कि बच्चे ओबेसिटी के साइड में या ओवरवेट के साइड में शिफ्ट हो रहे हैं। ओवरवेट अपने साथ में कई सारे इश्यूज लेके आता है। चाइल्डहुड ओबेसिटी फ्यूचर में डायबिटीज़, बीपी और कई सारे ऐसे इश्यूज जो किसी ऐसे इंसान को होते हैं जिसका वजन ज़्यादा है, उनके केस में हो सकता है। इसीलिए आप लोग को bottle feeding बहुत प्रोलॉन्ग नहीं करना है।
Bottle feeding छुड़वाना कैसे, उसके बारे में हम लोग सेपरेट वीडियो कर चुके हैं, जैसे कि मैं ऑलरेडी लिंक कर चुकी हूँ। बट अभी के लिए कुछ चीज़ें हंड्रेड परसेंट हेल्प करेगी। Out of sight out of mind घर की सारे बॉटल उठा के उसको रीलोकेट कर दो, कहीं और डाल दो इट्स ऑलवेज बेटर किन किन बच्चों के साथ ये आइडिया काम नहीं करता है तो हम लोग बोलते हैं कि दूध को डाइल्यूट करने लग जाओ। 50 परसेंट दूध 50 परसेंट पानी, फिर 75 परसेंट पानी 25 परसेंट दूध, फिर 100 परसेंट पानी पे शिफ्ट कर दो धीरे धीरे तो बच्चे का दूध का और बॉटल का जो एसोसिएशन है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। तीसरा चीज़, बच्चे को पूरे दिन में मिला के आपको हार्डली 400 टू 500 ml ही दूध देना है। आइडियली उससे भी कम दिया तो भी चलेगा because that's not the only calcium source but yes आप लोग को ध्यान में रखना है कि उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए और बच्चे को धीरे धीरे सिपी कप पे शिफ्ट करो। सिपी कप जो आप लोग बच्चे के लिए यूज़ करोगे वो प्रिफरेबली हार्ड स्पाउट का होना चाहिए और या हार्ड स्ट्रॉ का होना चाहिए। तो ये बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है कि स्लोली उनका ट्रांजिशन ठीक से करने के लिए। सो, ममाज लोग जो जो लोग बॉटल बच्चे को दे रहे हो याद रखो ये पांच साइड इफेक्ट्स है मेजॉरिटी bottle feeding के। अगर आप वो प्रोलॉन्ग करते हो मतलब बियॉन्ड नाइन मंथ्स अगर बच्चे को bottle feeding करते हो प्लीज़ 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 रुकवाइए। ये बच्चे को काफ़ी हद तक तकलीफ देगा। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना लाइक करना और कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताना आपको पर्टिकुलर वीडियो कैसा लगा। Have a great time and bye.